Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के हिंदी के लेसन टू के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस लेसन का नेम जो है वो है असली चित्र। तो आप लोग जो है इस लेसन को मतलब कि इस अध्याय को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, तब इसे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। मैं ओनली इसमें आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगी और कहानी जो है वो आप लोगों को खुद से ही पढ़ना है। तो देखिए, पार्ट से में दिया गया है। पहला क्वेश्चन है, यह कहानी आपको कैसी लगी, इस संदर्भ में आप अपने विचार व्यक्त करें। तो आपको यह कहानी जैसी लगी आपको बताना है। तो यहाँ पे मैं लिखी हूँ आंसर में, यह कहानी हमें बहुत अच्छी लगी और यह कहानी रोचक तथा मनोरंजक है। इसमें एक कंजूस की चालाकी तथा तेनालीराम की सूझबूझ का वर्णन है। तेनालीराम की बुद्धि के आगे कंजूस सेठ जी की चालाकी नहीं चली और अंत में उसे हार माननी पड़ी। देखिए, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। इस कहानी का कौन सा पात्र, इस कहानी का कौन सा पात्र आपको अच्छा लगा और क्यों? तो इसका आंसर हो जाएगा, इस कहानी का तेनालीराम का पात्र अच्छा लगा। तेनालीराम के कारण ही कहानी आगे बढ़ती है, क्योंकि तेनालीराम के सूझबूझ के कारण ही सेठ को अपनी कंजूसी का त्याग करना पड़ा और चित्रकार को उसके परिश्रम का फल मिल गया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकार ने तेनालीराम से मिलने का फैसला क्यों लिया? तो इसका आंसर हो जाएगा, सेठ की कारस्तानी के कारण चित्रकार को हर बार नए नए चित्र बनाने पड़ते और हर बार उसे निराशा हाथ लगती रही, लेकिन कई दिनों के अनुभव से वह सेठ की चाल को समझ चुका था। वह अपने कई दिनों की मेहनत को बेकार नहीं जाने देना चाहता था, इसलिए चित्रकार ने तेनालीराम से मिलने का फैसला किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको फोर नंबर में, एक कौड़ी खर्च, एक कौड़ी खर्च करने में उसकी जान निकलती थी, इस वाक्य का आशय स्पष्ट कीजिए। इसका मतलब आपको बोलना है, मतलब बताने के लिए कि एक कौड़ी खर्च करने में उसकी जान निकलती थी, तो इसका आशय स्पष्ट करना है। तो इसका आंसर हो जाएगा, कंजूस सेठ के लिए पैसा ही सब कुछ था। इस वाक्य का आशय है कि चमड़ी जाए तो जाए पर दमड़ी न जाए, इसलिए उसे एक कौड़ी भी खर्च करने में जान निकल जाने की नौबत आ जाती है। कहानी में एक ऐसा ही सेठ था जो पैसे को हाथ से निकलना सहन नहीं कर सकता था। अब देखिए यहाँ पे आपको दिया गया रिक्त स्थानों को भरिए, मतलब जो खाली जगह है उसको आपको क्या करना है, फिल करना है। कौन है, कंजूस सेठ ने चित्रकार से डैश देने का वादा किया। तो कंजूस सेठ ने चित्रकार से सौ स्वर्ण मुद्राएं देने का वादा किया था, मगर जैसे कि चित्रकार जो है अगर उसका चित्र बना देगा सेम टू सेम तो उसको क्या करेगा कंजूस, सौ स्वर्ण मुद्राएं देगा। तो यहाँ पे आपको वही लिखना है। तो जब आप ये कहानी पढ़िएगा ना तो आपको और भी अच्छे समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको लिखना है सौ स्वर्ण मुद्राएं। ख में यह कहानी राजा डैश के राज्य की है। तो यह कहानी जो है राजा कृष्णदेव राय के राज्य की है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है? कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय। गौ में चित्रकार ने डैश से सलाह ली। तो चित्रकार जो है वो किससे सलाह लिया था? वो तेनालीराम से सलाह लिया था। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है? तेनालीराम, तेनालीराम। देखिए गौ में एक दिन चित्रकार डैश लेकर सेठ के पास पहुंचा। तो क्या लेकर पहुंचा था? आईना लेकर पहुंचा था, क्योंकि वो चित्र बनाता था ना सेठ का, तो सेठ जो है हर बार चित्र में कुछ ना कुछ निकाल देता था कि चित्र में ये गलती है वो गलती है। तो वो क्या क्या चित्रकार आईना ही लेकर उसके पास चला गया था। देखिए नेक्स्ट क्या है, तेनालीराम राजा कृष्णदेव राय के दरबार में डैश थे। तो क्या थे? मंत्री। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, आप लोग अपने बुक में फिल कर सकते हैं या फिर कॉपी में भी बना सकते हैं। देखिए सिक्स नंबर में आपको आपके अनुसार आपके अनुसार चित्रकार ने सेठ को चित्र के जगह आईना क्यों दिखाया? वह सेठ को मूर्ख समझता था या फिर वह सेठ का सही चित्र नहीं बना सकता था या फिर वह सेठ को के साथ जैसे को तैसा कहावत चरितार्थ कर रहा था या फिर वह अपना पारिश्रमिक पाना चाहता था। तो चित्रकार जो है वो अपना पारिश्रमिक पाना चाहता था। तो ये वाला क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। आपको इसमें क्या करना है? टिक लगा देना है या फिर लिख देना है। देखिए अब आपको क्वेश्चन दिया गया पाठ से आगे, मतलब पाठ से आगे में आपको क्वेश्चन दिया गया है, चित्रकार की जगह आप होते तो क्या करते? इसका आंसर हो जाएगा चित्रकार के जगह पर मैं होता तो वही करता जैसा चित्रकार ने किया। मैं भी अपने आसपास तेनालीराम जैसे व्यक्ति से ही सलाह लेता ताकि मैं अपने परिश्रम का फल हासिल कर सकूं। नेक्स्ट है, गप लगाने से नुकसान ज़्यादा होता है या फ़ायदा? पांच वाक्यों में लिखिए। इसका आंसर हो जाएगा गप लगाने का आधार आधार अधिकतर ज़्यादा देर तक बातचीत करना होता है। ज़्यादा गप लगाने से समय की बर्बादी होती है। गप लगाने से कभी-कभी इंसान ऐसा बात बोल जाता है जो उसे नहीं बोलना चाहिए था। साथ ही बेकार की बात सुनते रहने से मन भी उब जाता है। इसलिए गप लगाने से नुकसान ज़्यादा होता है, फ़ायदा बिल्कुल नहीं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, बार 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 कंजूस सेठ द्वारा अपना चेहरा बदल लेने के बाद चित्रकार को सलाह किसने दी? दी गई सलाह का क्या परिणाम हुआ? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, बार बार कंजूस सेठ द्वारा अपना चेहरा बदल लेने के बाद चित्रकार को तेनालीराम ने सलाह दी। चित्रकार सेठ की चालाकी से परेशान हो गया था। फिर वह तेनालीराम से मिलने का फैसला लिया और अपनी परेशानी बताई। तेनालीराम ने चित्रकार को आईना लेकर जाने को कहा, जिससे सेठ को अपना सही चेहरा दिखाई दे, जिससे कंजूस सेठ का असली चेहरा प्रकट हो गया और सेठ को हार मानना पड़ा। तेनालीराम द्वारा दी गई सलाह का सही परिणाम पड़ा। इसी कारण चित्रकार की समस्या का समाधान हो सका। देखिए चित्रकार जब भी चित्र बना कर लेके जाता था ना, तो सेठ क्या करता था, वो बार बार अपना चेहरा जो है वो बदल लेता था, हर बार यही करता था। तो चित्रकार क्या हुआ, उससे बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और वो गया तेनालीराम के पास। तो तेनालीराम ने ही उसे सलाह दिया कि आप जो है आईना लेकर जाइए। तो जब चित्रकार आईना लेकर गया तो उसका असली चेहरा क्या है सामने आ गया, जिससे चित्रकार को जो है उसके परिश्रम का फल भी मिल गया और कंजूस सेठ को अपना सबक भी मिल गया। तो देखिए अब क्या रहा है, क्या इस कहानी का कोई और शीर्षक हो सकता है? यदि हाँ तो क्या? तो इस कहानी का एक शीर्षक और हो सकता है, कंजूस सेठ। देखिए अब दिया गया आपको व्याकरण में बॉक्स में दिए गए शब्दों को संज्ञा के विभिन्न भेदों में छांटकर लिखिए। तो संज्ञा के जो है पांच भेद होते हैं, ओके, पांच भेद होते हैं। यहाँ पे देखिए आपको नेम भी दिया गया है, जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या क्या दिया गया है, कृष्णदेव राय, चित्रकार, तेनालीराम, पानी, आईना, लोग, कंजूसी, दूध, ईमानदारी, गाय, वर्ग, चीनी, हिमालय, मेला। तो ये सब में आपको चूज करके लिखना, चुन चुन के लिखना है कि कौन जातिवाचक है, कौन व्यक्तिवाचक, कौन भाववाचक, कौन द्रव्यवाचक, कौन समूहवाचक। तो देखिए जातिवाचक संज्ञा जो है कि जिससे किसी व्यक्ति या वस्तु के आदि का मतलब संपूर्ण जाति का बोध होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि नदी हो गया, मनुष्य हो गया, लड़का हो गया। देखिए नदी कहेंगे तो दुनिया का सारा नदी आ गया, तो ये क्या हुआ, पूरी एक जाति का बोध है। मनुष्य, मनुष्य में क्या आ गया, सब आ गया, हम लोग आ गए, औरत मर्द सब आ गए, तो ये क्या होगा, जातिवाचक। तो जातिवाचक में आ गया आपको, यहाँ पे मैं लिख दी, इसमें से चुन के लिखी हूँ चित्रकार, गाय, आईना। तो देखिए मतलब दुनिया का सारा आईना, कोई भी चित्रकार, ये नहीं, ये नहीं ना कि असल नेम वो, इसमें क्या हुआ सारा चित्रकार आ जाएगा। तो जातिवाचक संज्ञा जो हम लोग उसे ही कहते हैं। नेक्स्ट है व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु का बोध हो, मतलब कोई भी खास व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, व्यक्तिवाचक। जैसे भारत, दिल्ली, या फिर कोई किसी का नेम। तो देखिए जैसे भारत है तो भारत एक हम लोग का खास क्या है, देश है। अगर हम लोग सिर्फ देश बोलेंगे तो दुनिया का हर देश आ जाएगा, लेकिन अगर भारत बोलेंगे तो भारत तो एक ही है ना, तो ये क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक। और कृष्णदेव राय एक ही है, तेनालीराम एक ही है।
हिमालय क्या है, एक ही है, तो ये सब क्या आ जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा में। जैसे आदमी बोलेंगे तो आदमी में कृष्णदेव राय भी आ जाएगा, तेनालीराम भी आ जाएगा। अगर किसी का खास नाम लिया गया तो वो किस में आता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। नेक्स्ट है भाववाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी पदार्थ या प्राणी के गुण, भाव, स्वभाव आदि का बोध होता है। भाव जैसे कंजूसी, ईमानदारी, ये सब क्या इंसान का अंदर का गुण है या स्वभाव है। ईमानदारी क्या है, गुण है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, भाववाचक संज्ञा कहते हैं। देखिए अब द्रव्यवाचक, द्रव्यवाचक किसे कहते हैं, मतलब जिसको हम लोग माप या तौल सकते हैं, जैसे द्रव्यता का बोध होता है उसको हम लोग द्रव्यवाचक कहते हैं। इसमें क्या आएगा, पानी, दूध, चीनी। देखिए पानी को हम लोग नाप तौल सकते हैं, दूध को, चीनी को, तो ये सब किसमें आ जाएगा, द्रव्यवाचक संज्ञा में ये सब आ जाएगा। समूहवाचक, तो देखिए समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, जिन शब्दों से एक ही जाति के वस्तुओं के समूह का बोध होता है उसे हम लोग समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लोग, लोग में क्या होगा, एक समूह, सारे लोग आ जाते हैं। वर्ग मतलब क्लास में क्या हो, सारे बच्चे रहते हैं, ये सब समूहवाचक में आ जाएगा। मेला, मेला में बहुत सारा भीड़ रहता है, तो ये सब किसमें आ जाएगा, समूहवाचक में आ जाएगा। तो आपको क्या करना था, इसमें से बस चुन के आपको लिख दीजिए, लोग, वर्ग, मेला। तो यहाँ पे देखिए वर्ग आ गया, यहाँ मेला आ गया और यहाँ पे लोग आ गया, तो ये सब क्या समूहवाचक में आ गया। देखिए नेक्स्ट आपको दिया गया इन मुहावरों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए। वाक्य बनाना आपको मुहावरा का, पानी पानी होना मतलब सच्चाई प्रकट होने पर कंजूस सेठ पानी पानी हो गया। पानी पानी होना मतलब क्या होता है, शर्म आना। तो जब सच्चाई प्रकट हो गया कंजूस सेठ का तो वो पानी पानी हो गया। वाक्य जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं। सेकंड में काम चांदी होना मतलब लाभ होना। तेनालीराम के द्वारा दिए गए सलाह से चित्रकार का काम चांदी हो गया, मतलब कि लाभ हो गया, चित्रकार को क्या लाभ हो गया ना। थ्री में हंसते हंसते लोट पोट होना मतलब हंसी आना। राजा कृष्णदेव राय ने जब चित्रकार और कंजूस सेठ की कहानी सुनी तो वह हंसते हंसते लोटपोट हो गए। हिम्मत हारना, अधीर होना, मुश्किल घड़ी में भी मनुष्य को हिम्मत नहीं हारना चाहिए। फाइव में है भौचक रह जाना, आश्चर्यचकित होना। चित्रकार कंजूस सेठ की कारस्तानी देखकर भौचक रह गया। देखिए नेक्स्ट है इनके विपरीतार्थक शब्द लिखिए, मतलब आपको उल्टा लिखना, ऑपोजिट। नया का हो जाएगा पुराना, निराशा का आशा, समझ का ना समझ, देर का जल्दी, सही का गलत। उसके बाद आपको दिया गया है निम्न शब्दों से वाक्य बनाइए, मतलब कि क्या करना है आपको, इसका वाक्य चित्रकार से वाक्य बनाना है। तो चित्रकार का हो जाएगा मेरा मित्र राजा बहुत अच्छा चित्रकार है। तो वाक्य जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं। पत्रकार, पत्रकार बनकर आप सम्मान कमा सकते हैं। कलाकार, राजू एक प्रसिद्ध कलाकार है। सलाहकार, तेनालीराम एक अच्छा सलाहकार था। नाटककार, राज एक नाटककार है। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.